हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल nainschool पर हार्दिक स्वागत है। आज के अपने इस वीडियो में दो महत्वपूर्ण जानकारियां आप सभी के साथ शेयर करने वाला हूं। दोनों ही जानकारियां बहुत ज़्यादा कह सकते हैं आजकल चर्चा में हैं और सुर्खियों में हैं। वो है OROP 3 और आठवां वेतन आयोग। क्या OROP 3 की टेबल पहले ही जारी हो चुकी है, बस हमें पता नहीं चला। क्या है सच्चाई, जानेंगे विस्तार से। क्या आपने अभी तक नहीं देखी है तो वो टेबल मैं आपको दिखाऊंगा। सिपाही की OROP 3 में बीस हज़ार तीन सौ चौरानवे, नायक की इक्कीस हज़ार नौ सौ तीस। और देखिए क्या है इस सर्कुलर की सच्चाई, सारी बातें विस्तार से जानने वाले हैं। क्या ये सर्कुलर ट्रिपल सेवन से मैच करने वाली जानकारी है, क्या ये सर्कुलर ट्रिपल सेवन है, सारी बातें देखने हैं हम विस्तार से। क्या आठवें वेतन आयोग में फिटमेंट फैक्टर 3.68 हो सकता है, जैसा कि आप मीडिया हाउसेस में देख रहे हैं, न्यूज़ में देख रहे हैं। इसके बारे में भी हम चर्चा करने वाले हैं कि क्या है वास्तविकता। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। देखिए, सबसे पहले आप इस टेबल पर नज़र डालिए। ये टेबल आपको क्या बता रही है? ये देखिए OROP 2 की टेबल है। जब पीआईबी ने इसको जारी किया था उसमें आपको दिखाया गया था pension एज ऑन एक एक दो हज़ार सोलह, उसके बाद रिवाइज्ड pension एक सात दो हज़ार उन्नीस से, यानी OROP 2 के लिए। और उसके बाद में इस एक्स्ट्रा एक यहाँ पर कह सकते हैं कि कॉलम दिया गया था जिसमें बताया गया था revise pension with effect from एक जुलाई 2021, जबकि 2021 में जो pension है उसका OROP उसे कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि 2018 का मिनिमम और मैक्सिमम लिया गया था, लेकिन 2021 में जब जुलाई की इन्होंने कैलकुलेशन किया था तो उस टाइम पे जो रिवाइज pension बैठ रहा था वो बैठ रहा था बीस तीन सौ चौरानवे सिपाही का, इक्कीस नौ सौ तीन नायक, हवलदार बाईस दो सौ चौरानवे, नायब सूबेदार सत्ताईस पाँच सौ सत्तानवे, सूबेदार मेजर अड़तीस आठ सौ तिरसठ। ऐसे ही देखिए बहुत सारी रैंक्स थी इसमें और कुछ रैंक इसमें मिसिंग भी थी। बाद में इस टेबल को यहाँ से हटा लिया गया था और उसके बाद में एक नई टेबल जारी की गई थी जिसमें से ये कॉलम यहाँ पर हटा दिया गया था। अब सबसे बड़ी बात जो आ रही है वो ये आ रही है कि ये देखिए क्या 2021 ना हो के क्या ये 2024 था, जैसा कि देखिए सोशल मीडिया से जानकारी मिल रही है। देखिए 2022 में ये टेबल जारी हुई थी और 2023 के कह सकते हैं आप मिनिमम और मैक्सिमम के आधार पर OROP 3 की टेबल तैयार होनी है। तो क्या 2022 में दिसंबर में पता था कि 2023 का मिनिमम और मैक्सिमम क्या होने वाला है?
क्या उसके आधार पर ये टेबल बनाई गई थी? जी नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि देखिए अभी सोशल मीडिया का ज़माना है, जितना भी ज़्यादा आप आगे जाएंगे, सोशल मीडिया की तरफ बढ़ेंगे, आपको जानकारी मिलेंगी 10 से लेकर 20% वास्तविक, बाकी सब देखिए उसमें नमक मसाला लगा हुआ होगा। तो ऐसी ही कुछ जानकारियां हैं, जैसे ही कोई इंपॉर्टेंट खबर सामने आती है उसके आसपास घूमने लगती हैं, जैसे अभी OROP 3 और आठवां वेतन आयोग है। तो देखिए ये जो है 1/7/2021 से ये उन्होंने किस आधार पर डाला था, फिर बाद में उसको हटा लिया था, वो एक पॉइंट अलग हो सकता है। लेकिन इंपॉर्टेंट बात यह है कि देखिए ये 1/7/2024 से यानी OROP 3 की pension नहीं है, और अगर OROP 3 की टेबल में इसमें से किसी रैंक का आप कह सकते हैं कि उसके हिसाब से मिल जाता है तो वो केवल एक संयोग है, उसका वास्तविकता से कोई भी संबंध नहीं है। अब चलते हैं हम इसमें से थोड़ा सा आगे। देखिए ये है वो टेबल जो 23 दिसंबर 2022 को पीआईबी ने जारी किया था, जिसमें उन्होंने बताया था 1 जुलाई 2019 से आपका कितना OROP 3 के तहत pension रहने वाला है। और उसमें दे आप यहाँ पर देख सकते हैं जो दोबारा जो उन्होंने जारी किया उसमें 2019 के बाद में जो है 21 वाला कॉलम हटा दिया गया, यानी जो उन्होंने पहले जारी किया था उस टेबल को उन्होंने वहाँ से हटा दिया था और साफ-साफ बताया था कि देखिए अब आपका ये होने वाला है। हालांकि देखिए उसके बाद में उसमें बदलाव भी हुए, क्योंकि ये जो टेबल थी इसमें बहुत सारी रैंक्स मिसिंग भी थी और ये जस्ट एक कह सकते हैं काल्पनिक टेबल थी कि इसके आसपास आपका रहने वाला है। और जितने भी देखिए आप देखेंगे pension यहाँ पर देख सकते हैं, जैसे यहाँ पर एक सिपाही का 19,726, तो क्या उनको 19,726 मिला? जी नहीं, उससे जितना भी लिखा गया है यहाँ पे उससे कम ही pension मैक्सिमम पेंशनर्स को मिला। तो ये केवल देखिए कह सकते हैं कि एक इंडिकेटिव थी कि देखिए इस तरह से आपकी pension लगभग लगभग रह सकती है। अब चलते हैं आगे, आठवें वेतन आयोग को लेकर एक बहुत बड़ी जानकारी मैं आपको देने वाला हूं कि क्या आपका फिटमेंट फैक्टर 3.68 रहने वाला है। जैसे आप यहां पर नीचे भी देख सकते हैं, फाइनेंशियल एक्सप्रेस की खबर है। देखिए जितना न्यूज़ में आप आगे जाएंगे आजकल उन न्यूज़ में बहुत सारी चीज़ें जो हैं इतनी ज़्यादा मिक्सअप हो जाती हैं कि सीधे साधे पेंशनर्स को पता नहीं चलता कि आखिर हो क्या रहा है, कि क्या 3.68 फिटमेंट फैक्टर हो सकता है। यहाँ पर देखिए आप, eighth pay commission, Central government employees and pensioners are expected the government to revise their salaries under the 8th Central Pay Commission, considering the fitment factor of 3.68. उसके आगे भी देखिए आप, यहाँ पर 2.57 जो है फिटमेंट फैक्टर दिया गया था आपको सातवें वेतन आयोग में। तो उसको बढ़ाने के लिए बहुत सारे सेंट्रल गवर्नमेंट एसोसिएशंस थे जिन्होंने देखिए डिमांड की थी कि देखिए इसको 3.68 कर दिया जाए, लेकिन सरकार ने 2.57 ही रखा। अब क्या आठवें वेतन आयोग में 3.68 हो सकता है? जैसा आप यहां पर देख सकते हैं, Central government employees have been urging the government to raise the fitment factor from 2.57 to 3.68। ये देखिए सातवें वेतन आयोग की मांग थी जिसको अभी न्यूज़ के माध्यम से सामने लाया जा रहा है। यानी उस टाइम सरकार से उम्मीद थी कि सरकार इसको बढ़ाकर 3.68 कर दे, जो देखिए संभव नहीं हो सका। अब आठवें वेतन आयोग में जो फिटमेंट फैक्टर होगा वो आपके DA के आधार पर होगा। तो ये आपका देखिए 1.9 के आसपास कहीं रहने वाला है। यानी देखिए आप यहाँ पर देखते हैं 3.68 जो आप बात कर रहे हैं न्यूज़ में चल रहा है, कई बार बहुत से यूट्यूब चैनल्स भी आपको 3.68 के बारे में बता रहे हैं। देखिए वो कोरी अफवाह है, इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं है। आपका फिटमेंट फैक्टर देखिए 1.9 और 2 के बीच में कहीं रह सकता है, क्योंकि जो आपका DA DR है वो 67% के आसपास 64, 65, 66 इस टाइप से रहेगा। तो इसके आधार पर जो आपकी कैलकुलेशन निकलेगी वो निकलेगी 1.9 के आसपास। तो आपका जो ओ एट्थ पे कमीशन है उसमें फिटमेंट फैक्टर आपका 3.68 कभी भी नहीं हो सकता है। यह मात्र एक कोरी अफवाह है, र्यूमर्स है, और जितने भी हमारे भोले वाले पेंशनर्स हैं उनको परेशान करने का एक बहुत कहते हैं सीधा साधा सा उदाहरण है। आपको ये जानकारी कैसी लगी और जो मैंने आपको बताया सोशल मीडिया के बारे में, क्या वो वास्तविकता है? आप अपने कीमती सुझाव जो हैं या कमेंट्स कमेंट बॉक्स में दीजिए। फिर मिलेंगे आपसे। जय हिंद, जय भारत।